Hello students, welcome to channel Sab kuch know. आज आप लोग पढ़ेंगे class 7 math का चैप्टर 10। इससे पहले आप लोगों ने चैप्टर 9 तक पूरा कंप्लीट पढ़ाई कर लिया था। तो काफ़ी दिनों के बाद से हमने आप लोगों से कहा भी था कि फरवरी में आप लोगों का चैप्टर 10, 11, ट्वेल्थ पढ़ाया जाएगा, मतलब फरवरी से चैप्टर 10 से शुरुआत होगा। तो आज फरवरी का 5 तारीख है, तो आज आप लोग क्लास सेवन्थ में चैप्टर 10 जो कि चतुर्भुज है, इसका इंट्रोडक्शन और इससे आगे के पढ़ाई को कंप्लीट करेंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग घर बैठे आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। तो देखिए, ये क्लास 7 का चैप्टर 10 चतुर्भुज है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को ये जानना है कि चतुर्भुज होता क्या है, चतुर्भुज कहते किसको हैं। तो जैसा कि अगर आप लोग अभी तक जानते होंगे चतुर्भुज के बारे में, थोड़ा सा इसमें ध्यान देने की जरूरत क्या है, चतुर्भुज का परिभाषा जो हम बताएंगे उसको आप लोग याद रखेंगे। तो हम लोग कुछ यहाँ पर पहले एग्जाम्पल लेके समझते हैं। यहाँ पर <clears throat> देखिए, हमने एग्जाम्पल लिया है, <clears throat> चार अलग-अलग शेप के फिगर को हमने बनाया हुआ है यहाँ पर। इसमें चतुर्भुज कौन सा होगा, चतुर्भुज किसको कहते हैं, इसको आप लोगों को जानना है। साथ ही साथ आप लोग जानेंगे बहुभुज। बहुभुज भी आप लोग यहाँ पर जान लेंगे कि बहुभुज किसको कहते हैं। ये सभी चीजें काफी इंपॉर्टेंट होंगी। किसी भी चैप्टर को शुरू करने से पहले उसका जो इंट्रोडक्शन है उसको जान लेना सबसे ज़्यादा ज़रूरी और इम्पोर्टेंट होता है। तो इसलिए आप लोग इसको ध्यान से समझेंगे तभी आप लोग एक्सरसाइज को सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, चतुर्भुज का जो परिभाषा होता है वो क्या कहता है, चार भुजाओं से। देखिए, एक हुआ, दो हुआ, तीन हुआ, चार हुआ। हमने जानबूझकर इसको तिरछा में भी बनाया है। तो देखिए जो चतुर्भुज का परिभाषा होता है, चतुर्भुज कहते किसको हैं? चार भुजाओं से घिरी हुई। ध्यान दीजिएगा, एक एक वर्ड को ध्यान दीजिएगा जो भी हम कह रहे हैं। चार भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को बंद कहना सबसे ज्यादा जरूरी है। देखिए क्यों यहां पर बंद कहना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चार भुजा हमने यहां भी बनाया, जो फिगर वन हमने बनाया है, देखिए एक दो तीन चार, तो चार भुजा इसमें है लेकिन बंद नहीं है, तो इसको हम लोग चतुर्भुज नहीं कह सकते हैं। हमने इसको काट दिया। देखिए ये चतुर्भुज नहीं है क्योंकि तीन ही भुजा है। ये चतुर्भुज है क्योंकि देखिए चार भुजा है, चारों से बंद है। चारों बंद होने का मतलब सब देखिए ये फिगर बंद है। यहाँ पर क्या था फिगर, यहाँ मुंह खुला हुआ है इसका, इसलिए इसको चतुर्भुज नहीं कहेंगे, इसको तीन ही भुजा है नहीं कहेंगे। चार भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति जब होगी तो उसे ही हम लोग चतुर्भुज कहेंगे। ये भी चतुर्भुज है, ये भी चतुर्भुज है। तो चतुर्भुज का परिभाषा चतुर्भुज, देखिए नाम से ही पता चलता है चतुर्भुज। देखिए चतुर, चतुर मीन्स चार, चतुर मीन्स चार, भुज, भुज मीन्स भुजा। भुजा किसको कहते हैं? इसी को, रेखा की लंबाई को। मतलब अगर कोई फिगर बना हुआ है उसमें जो रेखा है उसको हम लोग भुजा कहेंगे। तो देखिए चतुर्भुज नाम में ही देखिए पता है, चतुर मीन्स चार, भुज मीन्स भुजा, तो चार भुजा। अब कैसा चार भुजा, ऐसा नहीं, तो हम लोग इसीलिए क्या कहते हैं, चार भुजा से घिरी हुई बंद, बंद आकृति जब रहेगी, चारों तरफ से बंद रहेगी, तब उसको हम लोग क्या कहेंगे, चतुर्भुज। तो चतुर्भुज का परिभाषा क्या होता है, चार भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। आया बात समझ में आप लोगों के? बहुभुज क्या होता है? बहुभुज देखिए कहते किसको हैं, जिस भी फिगर में दो से अधिक भुजा होंगे और वो बंद होंगे। बंद होने का मतलब देखिए ये बंद है, दो से अधिक भुजा है, एक दो तीन है, इसमें कितना है, एक दो तीन चार, इसमें भी चार, इसमें भी चार, तो यही सब क्या हो गए, बहुभुज हो गए। बहु, बहु मीन्स बहु, बहु मीन्स बहुत से, भुजा मीन्स भुजा, जिसमें बहुत से भुजा होंगे तो बहुत से कितने, दो से अधिक, दो को तो दो ही कहते हैं, दो से अधिक के लिए बहुत कहेंगे।
तो ये जो त्रिभुज है इसको भी बहुभुज कह सकते हैं। तो जिस भी फिगर में, जिस भी बंद आकृति में तीन या तीन से अधिक भुजा होंगे उनको बहुभुज कहते हैं। ये चतुर्भुज जो है ये भी बहुभुज हुआ क्योंकि चार भुजा हैं, लेकिन सबको भुजाओं के आधार पर अलग-अलग नाम दिया गया है। जैसे ये बहुभुज है तो इसमें तीन भुजा है तो त्रिभुज नाम दे दिया गया। ये भी बहुभुज है, चार भुजा है तो चतुर्भुज नाम दे दिया गया। पांच भुजा होगा तो पंचभुज नाम दे दिया गया। तो ऐसे नाम दिया गया है। तो आप लोगों को इतना क्लियर है, चार भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। आप लोगों को इसमें चतुर्भुज से ही मतलब है, अभी ये सब उतना जरूरी नहीं है जानना। अब हम लोग इसमें आगे देखते हैं। चतुर्भुज का परिभाषा आप लोगों ने जाना, चतुर्भुज किसको कहते हैं? चार भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति जो होगी उसे चतुर्भुज कहेंगे। चतुर्भुज में आप कुछ और भी चीजें होती हैं उसको भी जानना जरूरी है। इसके बाद आप लोग चतुर्भुज के प्रकार जानेंगे। यहां पर मान लीजिए ए बी सी डी हमने नाम लिखा इस चतुर्भुज का। तो इसमें देखिए कुछ बातें याद ये रखनी होती हैं। चतुर्भुज में होता है शीर्ष, शीर्ष किसको कहेंगे? भुजा होता है, भुजा किसको कहेंगे? कोण होता है, कोण किसको कहेंगे? विकर्ण होता है, विकर्ण किसको कहेंगे? संलग्न भुजा होता है, संलग्न भुजा किसको कहेंगे? सम्मुख कोण होता है, सम्मुख कोण किसको कहेंगे? सम्मुख भुजा होता है। आठवें नंबर पर यहां लिखते हैं संलग्न कोण, इसी को आसन्न कोण भी कहते हैं। यहां देखिए संलग्न भुजाएं को आसन्न भुजाएं भी कहते हैं। यहां पर लिखते हैं आसन्न भुजाएं।
तो काफी इंपॉर्टेंट है ये सभी चीजें चतुर्भुज में ही होती हैं, तो इनको जान लेना सबसे ज्यादा जरूरी होता है। तो देखते हैं हम लोग इसमें कौन क्या है। देखिए हमने नाम दिया है शीर्ष। शीर्ष किसको कहते हैं, तो ध्यान दीजिए इस फिगर में, जिस बिंदु पर दो भुजाएं एक दूसरे से मिलती हैं उसी बिंदु को शीर्ष कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, एक शीर्ष ये हुआ, शीर्ष मतलब कोना आप लोग समझेंगे। एक ये बिंदु हुआ, यहाँ पर भी दो भुजाएं आके मिली हैं। एक ये बिंदु है, यहाँ पर भी दो भुजाएं मिली हैं। एक ये बिंदु है, यहाँ पर भी दो भुजाएं मिली हैं। तो इन्हीं बिंदुओं को क्या कहेंगे, चारों बिंदुओं को शीर्ष। तो एक चतुर्भुज में कितने शीर्ष होंगे, चार शीर्ष होंगे। चार शीर्ष होंगे, कौन कौन, ए बी सी और डी। चार शीर्ष कौन कौन होंगे, A B C D, comma लगा के लिखेंगे अलग अलग। तो शीर्ष आप लोगों को आया समझ में, जिस बिंदु पर दो भुजाएं एक दूसरे से मिलती हैं चतुर्भुज की, उसी बिंदु को शीर्ष कहते हैं। तो एक ए हुआ, बी हुआ, सी हुआ, डी हुआ, सब पर दो भुजाएं मिल रही हैं तो ये शीर्ष होते हैं। तो एक चतुर्भुज में कितने शीर्ष होंगे, चार शीर्ष होंगे, इसको याद रखिए। शीर्ष नाम देगा तो समझ जाएंगे ये कोने को कह रहा है। आगे हम लोग बढ़ते हैं भुजा। चतुर्भुज जिन चार रेखाओं से मिलकर बना होता है, चार रेखा है, देखिए एक दो तीन चार, चार रेखा खंड ही तो है, रेखा का कटा हुआ भाग देखिए चार रेखा खंड है। तो जिन चार रेखा खंडों से चतुर्भुज बना होगा उन्हीं चारों को क्या कहते हैं, भुजा। तो एक चतुर्भुज में कितने भुजा होंगे, चार भुजा होंगे। भुजाओं का नाम जब लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, देखिए ये भी ध्यान देना है। बिंदु का नाम हमने ए, बिंदु बी, बिंदु सी, बिंदु डी लिखा, उस वही शीर्ष था। भुजा का नाम लिखा जाता है तो पूरी लंबाई को लिखते हैं। पूरी लंबाई मतलब ये रेखाखंड हमने अगर खींच लिया ए से बी तक, तो इसका नाम क्या लिखेंगे हम लोग, ए बी। केवल ए लिखेंगे तो इससे केवल बिंदु पता चलेगा, बी लिखेंगे तो बिंदु पता चलेगा। ए बी हमने लिखा, इसका मतलब यहां से यहां तक की लंबाई कहा है, तो इसको ए बी या बी ए दोनों लिख सकते हैं, चाहे इधर से लिखें चाहे इधर से, दोनों सही है। तो भुजा हो गए, चार रेखा खंड का नाम भुजा। तो भुजा को कैसे लिखेंगे, लंबाई जब लिखनी होगी तो ए बी। तो चार भुजा कौन कौन से होंगे, ए बी हो गया, यहाँ से यहाँ तक का लंबाई क्या है? बी सी हो गया, यहाँ से यहाँ तक का लंबाई क्या है? सी डी हो गया, यहाँ से यहाँ तक का लंबाई क्या है? डी ए हो गया। तो ये सब इधर से भी लिख सकते हैं। तो चार भुजा, भुजा को लिखना होगा तो पूरा यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे लंबाई में। कोण देखिए, कोण किसको कहते हैं? हमने कोण बताया था। देखिए दो रेखाएं जिस बिंदु पर मिलती हैं या दो रेखाएं अगर एक ही बिंदु पर मिलती हैं तो उन दो रेखाओं के बीच के झुकाव को, दोनों के बीच कितने का झुकाव है, इसी को कोण कहते हैं। तो देखिए कोण कितना बनेगा, दो रेखाएं ऐसे मिल रही हैं तो उनके बीच का झुकाव कोण है, दो रेखाएं मिल रही हैं उनके बीच का ये झुकाव कोण है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो कितने कोण हो गए? चार कोण। तो कोण भी चार होंगे। कौन कौन से कोणों का नाम लिखना होगा तो ऐसे लिखते हैं। देखिए कोण ए, इसको कहते हैं कोण, कोण बी, कोण सी, कोण डी, चार कोण भी हैं इसमें। फिर देखिए विकर्ण, विकर्ण किसको कहते हैं? शीर्ष ए को अगर शीर्ष सी से मिलाएंगे, ऐसे हमने मान लीजिए मिला दिया चतुर्भुज में, ए को हमने क्या किया, सी से मिलाया, ये तिरछी ऊंचाई को ही विकर्ण कहते हैं। एक यहां से ऐसे मिला सकते हैं, तो चतुर्भुज में दो तिरछी लाइनें ऐसे खींच सकते हैं, वही तिरछी लाइनें विकर्ण होंगी। तो दो विकर्ण होंगे। कौन कौन से नाम, विकर्ण भी लंबाई है। देखिए लंबाई को हमेशा ऐसे लिखते हैं, ए से सी तक है तो ए सी, बी से डी तक है तो बी डी। तो चतुर्भुज में विकर्ण होंगे दो, ए सी और बी डी। संलग्न भुजाएं या आसन्न भुजाएं किसको कहते हैं, ये आप देख लीजिए। संलग्न भुजाएं देखिए ध्यान दीजिए, देखिए दो, जब एक ही शीर्ष पर दो भुजाएं हों, मतलब दो भुजाओं से एक शीर्ष बनता है, शीर्ष बनता है देखिए, तो एक ही शीर्ष हो, अगर दो भुजाओं की एक ही शीर्ष हो तो उन्हीं दोनों भुजाओं को संलग्न भुजाएं कहते हैं। तो देखिए संलग्न भुजा कौन हुआ, डीए का संलग्न भुजा हो गया ए बी, और डीए में संलग्न मीन्स एक में लगा हुआ। जैसे मान लीजिए यहाँ पर हम फिर से समझा रहे हैं आप लोगों को, ऐसे हमने मान लीजिए चतुर्भुज बनाया ए बी सी डी, संलग्न भुजा।
संलग्न मतलब एक दूसरे में लगा हुआ। तो ये मान लीजिए अगर हम इस भुजा को लें ए डी को, ए डी भुजा जो है इसका संलग्न भुजा कौन कौन होगा, इसमें लगा हुआ ये भी देखिए लगा हुआ है ए बी भी, और ये भी इसी में लगा हुआ है डी सी भी, तो यही संलग्न होता है। फिर मान लीजिए अगर हम लोग ए बी को लेते हैं तो इसका संलग्न कौन हुआ, ए डी हुआ, बी सी हुआ। तो ये संलग्न भुजाएं हैं, तो इसको आप लोग लिखेंगे, बड़ा होगा लिखने में ऐसे। तो एक ही में लगी हुई दो भुजाएं, या ऐसे कहते हैं कि दो भुजाओं का अगर शीर्ष एक ही है तो उन्हीं दोनों भुजाओं को संलग्न भुजाएं कहते हैं, एक दूसरे में लगी हुई भुजाएं। मान लीजिए ए बी का हमको संलग्न भुजा बताना है इसका, तो कौन कौन इसमें लगे हुए हैं, ये भी लगा हुआ है ए डी भी, और ये भी लगा हुआ है बी सी भी, तो यही कहेंगे संलग्न भुजा। सम्मुख कोण किसको कहेंगे, ये देखिए, सम्मुख मतलब आमने सामने के कोण। देखिए सम्मुख आमने सामने कैसे तिरछा में लेते हैं, कोण ए का सम्मुख कोण सी होगा, कोण ए का सम्मुख कोण सी होगा, कोण बी का सम्मुख कोण डी होगा, ये ध्यान दीजिएगा। सम्मुख कोण मतलब आमने सामने के कोण, तो आमने सामने ऊपर नहीं तिरछा में लेंगे। तो सम्मुख कोण कितने होंगे, दो होंगे। सम्मुख कोणों का दो युग्म होगा, युग्म मतलब जोड़ा, युग्म किसको कहते हैं, जोड़ा को। तो दो जोड़ा होगा सम्मुख कोणों का, कौन कौन होगा, ए का सम्मुख कोण सी होगा, कोण ए का कोण सी होगा, कोण बी का कोण डी होगा, तथा कोण बी का कोण डी होगा। तो ये सम्मुख कोण होते हैं, जोड़ा, एक ये जोड़ा हो गया, एक ये जोड़ा हो गया। सम्मुख भुजा किसको कहेंगे, सम्मुख भुजा मतलब आमने सामने का भुजा। ए बी के सम-, सम्मुख भुजा कौन हुआ, डी सी हुआ। तो दो युग्म होंगे, इसके भी दो युग्म, युग्म मतलब जोड़े। ए बी का कौन होगा, ए बी का सम्मुख भुजा सी डी होगा, ए बी का डी सी या सी डी कह सकते हैं, ए बी का डी सी तथा इसका ए डी का बी सी होगा, ए डी का बी सी होगा। ये सम्मुख भुजा हुआ। संलग्न कोण या आसन्न कोण किसको कहते हैं, ये देख लीजिए। जब दो कोणों में एक उभयनिष्ठ भुजा हो, उभयनिष्ठ मतलब कॉमन भुजा हो, जैसे यहाँ का कोण और यहाँ का कोण है, तो इन दोनों का भुजा ये हुआ, देखिए ये भुजा पर ये दोनों कोण मिले हुए हैं, तो इसी दोनों कोणों को क्या कहेंगे, संलग्न कोण या आसन्न कोण। फिर मान लीजिए ये दोनों भी आसन्न कोण हो जाएंगे क्योंकि ये ये और ये भुजा है। फिर ये दोनों आसन्न कोण हो जाएंगे क्योंकि ये भुजा है और ये दोनों एक पर हैं। इस एक भुजा पर ये दो कोण हैं तो ये दोनों आसन्न कोण हो जाएंगे, तो आसन्न कोण इसको कहते हैं, मतलब एक में लगे हुए कोण एक ही भुजा में।
तो इस कोण सी का आसन्न कोण कोण डी भी होगा, सी का आसन्न कोण बी भी होगा, कोण ए का आसन्न कोण बी भी होगा, ए का डी भी होगा, डी का इसी तरह ए होगा, डी का सी होगा, ऐसे बताएंगे। तो ये सारी बातें आप लोगों को याद रखना है। शीर्ष चारों बिंदुओं को कहेंगे, ये भुजा ये होगा, कोण ये झुकाव वाला, विकर्ण तिरछी वाली, संलग्न भुजा एक एक में लगे हुए भुजा, सम्मुख कोण आमने सामने कोण, सम्मुख भुजा आमने सामने की भुजा, संलग्न कोण एक ही में लगे हुए कोण, मतलब एक ही भुजा हो और उसी भुजा पर दोनों तरफ कोण होंगे तो संलग्न कोण। तो इस तरह से ये सारी बातें आप लोगों को याद रखना है। तो देखिए काफी ज्यादा दिनों के बाद आप लोगों का क्लास ये शुरू हुआ है। अब रेगुलर क्लास चलेगा, एक एक दो दो दिन के अंतर पर डेली वीडियो आएगा, एक से दो दिन के अंतर पर। तो आप लोग ध्यान से पढ़ाई करेंगे, जो भी बात हमने बताया है इसको आप लोग ध्यान से याद रखेंगे। इसके बाद आप लोगों को जानना है चतुर्भुज के प्रकार, मतलब किस टाइप के चतुर्भुज आप लोग देखते होंगे। सीधा में ऐसे चतुर्भुज भी होता है, ऐसे टेढ़ा में भी चतुर्भुज होता है, ऐसा भी चतुर्भुज होता है, कई तरह के चतुर्भुज ऐसे हमने बनाया है, टेढ़ा में भी, ऐसे एकदम सीधा में भी। तो सबका अलग अलग नाम तो होगा कि चतुर्भुज तो सब हो गए जिसमें चार भुजा होंगे, बंद आकृति होगी, सब चतुर्भुज है, लेकिन अलग अलग तरह के हैं तो अलग अलग नाम भी होगा। तो कैसे कैसे नाम है, क्या क्या नाम होगा, कौन कौन से प्रकार होंगे, तो इन सबको आप लोग अगले पार्ट में देखेंगे। आज के लिए ये सभी चीजें जानना ज्यादा जरूरी है। सभी चीज चतुर्भुज में ये सभी चीजें आएंगी, ये सब नाम बार बार आएगा, तो ये नाम आप लोगों को याद होना चाहिए जो भी हमने यहाँ पर बताया है। तो अगले पार्ट में आप लोग चतुर्भुज के प्रकार और एक्सरसाइज को देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही।